तो हाय फ्रेंड, दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड। तो दोस्तों मिरेकल बाँक्स का ये अपडेट बता रहा हूँ कि जैसे कि मैंने मीडिया टेक का पहले पार्ट में बता दिया है और आज मैं जो मेरा टॉपिक चलेगा आप लोगों का एसपीडी पे चलेगा, ठीक है। एसपीडी जो सीपीयू होता है फ़ोन में लगा हुआ आप लोग देखते होंगे, उसका आप FRP bypass, flashing, CPU wise में बताऊंगा, ठीक है। मिरेकल बाँक्स से आप कैसे निकालेंगे इसको, स्टेप बाय स्टेप वीडियो को फुल वॉच कीजिए फ्रेंड, ठीक है। दोस्तों अगर आप मोबाइल रिपेयर सीख रहे हैं, आप सीखना चाहते हैं, हार्डवेयर एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, सॉफ्टवेयर एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं जो लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो बनाता रहता हूँ वो आपसे मिस ना हो फ्रेंड, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं फ्रेंड। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये देख लीजिए एसपीडी में जाना है, एसपीडी में सर्विस में जाना है, ठीक है। सर्विस में आपको सबसे पहला आता है रीड इन्फो, जिसके बारे में ब-, ब-, बता चुका हूँ पहले वीडियो में रीड इन्फो का क्या काम होता है। अगर नहीं देखें तो वीडियो आप भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या बैक पार्ट में देख लीजिएगा, मिरेकल बाँक्स चलाना सीखे पार्ट वन करके है, ठीक है। तो रीड इन्फो का काम होता है मतलब रीड करना, सॉफ्टवेयर कौन है, मतलब कौन सा वर्जन इसमें चढ़ा हुआ है, मतलब सारा डिटेल्स उसमें पिछले वीडियो में बताया हूँ। तो रीड इन्फो को छोड़ देते हैं, बाकी ये आता है रीड। रीड का जो काम होता है, आप जैसे में आप फॉर्मेट करते हैं पासवर्ड अनलॉक करने के लिए, ये देख लीजिए यहाँ जो फॉर्मेट करते हैं, फॉर्मेट पे टिक, तो उस समय जैसे स्टार्ट करेंगे तो आपको रीड करने के लिए बोलता है, ठीक है। आपको अगर रीड करना है तो रीड करके रख लीजिए, अन्यथा अगर जिसमें फॉर्मेट करते हैं कभी-कभी सेट डेड हो जाता है हमारा, ठीक है। तो उस समय क्या करते हैं कि जिस ये जो रीड करके हम रखे होते हैं फाइल, जिस समय अगर सेट हमारा डेड हो गया तो उस कंडीशन में अगर फाइल को हम चढ़ा दें तो उस कंडीशन में फ़ोन जो है वो जिस कंडीशन में रहता है उस कंडीशन में आ जाता है फ्रेंड, ठीक है। तो इसलिए आपको हमेशा अगर न्यू है, नहीं जानते हैं, नहीं एक्सपर्ट, मतलब कोई चीज़ में एक्सपर्ट हैं ज़्यादा, तो अगर बार बार नहीं किए हैं कभी, तो फर्स्ट टाइम आप कीजिए तो एक बार रीड करके रख लिया कि जिसमें हमारा क्या जाता है, बट आप सेफ रहते हैं उस समय। अगर डेड भी हो गया तो हम राइट कर देंगे उस समय, उसी फाइल को यहाँ से राइट कर देंगे, ठीक है। जब फ़ोन को हमारा राइट करने का बात आता है, फ्लैशिंग करने की बात, तो आप यहाँ से राइट कर सकते हैं। यहाँ से राइट कीजिएगा, जैसे यहाँ फ्लैश फाइल आपको देना होगा एसपीडी का, तो आपका फ्लैशिंग हो जाएगा फिर, ठीक है। उसके बाद आता है फॉर्मेट का। फॉर्मेट पासवर्ड अनलॉक कर सकते हैं, उसके लिए पासवर्ड अनलॉक करना है तो उस समय ये यूनिवर्सल का भी है और आपको दिखाता है यहाँ इतने सारे मॉडल, ठीक है। इतने सारे मॉडल जो दिखाता है ये सीपीयू वाइज है, ठीक है। आप सीपीयू उसमें फ़ोन में कौन सा लगा हुआ है, सीपीयू यहाँ सेलेक्ट कर लीजिए, न्यू न्यू है, ये सारा न्यू मॉडल का है। ये आप सीपीयू सेलेक्ट कर लीजिएगा, आपका फ़ोन hundred and ten percent format हो जाएगा। जैसे कि मान लिया जाए आपको कोई फ़ोन आ गया, उसको फॉर्मेट करना, पासवर्ड अनलॉक करना, यहाँ पे सेलेक्ट फॉर्मेट पे करना है, यहाँ यूनिवर्सल रहना देना, अगर सीपीयू उसका पता है तो सीपीयू पे दे देना है, अगर आपको मॉडल नहीं पता है सीपीयू तो मॉडल वाइज भी है, ठीक है। यहाँ देख लीजिए बहुत सारे मॉडल यहाँ दे रखा है। तो आपको करना क्या है, मॉडल सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। मॉडल जैसे आप कोई भी सेलेक्ट कर लीजिएगा, जैसे कोई फ़ोन हो गया, ठीक है। ये देखिए सबसे पहले आई बॉल माइक्रोमैक्स, माइक्रोमैक्स चलता है तो माइक्रोमैक्स हम कर लेते हैं। उसके बाद देखिए, ये देखिए माइक्रोमैक्स में इतने मॉडल हैं हमारे पास, ठीक है। और भी मैं दिखा दे रहा हूँ कितना मॉडल है, क्यू चार सौ दो, मतलब इसमें सारा है, भारत टू, बहुत सारे मॉडल है इसमें दे रखा है। आप कोई मॉडल सेलेक्ट कर लीजिए। अगर इसमें मॉडल नहीं है तो आपको करना क्या है कि यूनिवर्सल में रहने देना है, ठीक है, यूनिवर्सल कर देना है। यहाँ से सीपीयू सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है, आपका हो जाएगा। अगर आपको सैमसंग का फ़ोन अनलॉक करना है तो आपको रीड अनलॉक पे जाना है, रीड अनलॉक पे जाना है, रीड अनलॉक कर सकते हैं यहाँ से। आपको यूनिवर्सल रहने देना है। ये एस पी डी पैंसठ तीस सैमसंग का है ये, पर्सनली कोई भी कीपैड फ़ोन आता है इसमें यही सी पी यू लगा होता है, ठीक है। तो उस समय आप यहाँ से पासवर्ड अनलॉक उसका कर सकते हैं। अगर इससे नहीं होता है रिसेट यूज़र कोड कर सकते हैं यहाँ से। सैमसंग, सैमसंग का ये वाला सी पी यू सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर यहाँ से भी नहीं होता है तो लास्ट टाइम आप क्या कर सकते हैं, उसके फाइल को आप रीड कर लीजिए, ठीक है। सैमसंग का कीपैड बटन का कोई भी फ़ोन हो, तीन चार मॉडल आता है उसमें सारे में यही मेथड है। तो आपको क्या करना है उस समय, ये देखिए फाइल को, इसके फ़ोन को रीड कर लेना है, फ़ोन का उसका फ्लैश फाइल रीड कर लेना है। यूनिवर्सल रहने देना, सैमसंग तीस अड़सठ, मतलब ये तीस रहने देना, ठीक है। उसके बाद स्किप यूज़र डाटा कर सकते हैं, क्योंकि उसका डाटा यूज़र डाटा का है हम करेंगे, ज़्यादा टाइम लग जाता है इसके लिए। स्टार्ट बटन दबाएंगे, ठीक है। जैसे ही फ़ोन कनेक्ट करेंगे, वॉल्यूम अप और डाउन कनेक्ट, मतलब सॉरी वॉल्यूम ओके बटन जो है बीच वाला, ओके बटन को प्रेस करेंगे, फ़ोन कनेक्ट हो जाएगा और ये रीड कर लेगा। रीड जैसे करेगा उसके बाद आपको क्या करना है, उस रीड हुए फाइल को फाइल अनलॉक पे क्लिक करना है। फाइल अनलॉक पे जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद स्टार्ट बटन दबा देंगे, ठीक है। स्टार्ट बटन दबाएंगे तो जो फाइल आप जहां रखे हुए होंगे वो फाइल मांगेगा, ठीक है। मेरे में है तो मैं देखता हूँ, कोई अगर होगा तो मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। ये देखिए पैंसठ डबल जीरो, मतलब ये है सैमसंग का। यहाँ दबाते हैं जैसे देते हैं, ये देखिए आपका आ जाएगा कोड। ये देखिए आपको बस इतना सा काम करना है। ये देखिए जो जो ये कोड कस्टमर लगाया है शुरू से अंत तक वो पूरा कोड दे रखा है। और स्क्रीन लॉक ये कोड है, अनलॉक, अनलॉक कोड ये है आपका जो लास्ट टाइम वो लगाया होगा, अनलॉक कोड यही है और प्राइवेसी कोड ये है, ठीक है। अनलॉक करने के लिए फ़ोन लॉक जो होगा यही होगा, ठीक है। तो उसके बाद बात आता है सैमसंग, जैसे आप पासवर्ड अनलॉक कर लिए उसके बाद एफ आर पी पे आ जाता है। एफ आर पी आप कैसे निकालेंगे, तो आपके लिए एफ आर पी यहाँ मिल जाता है, ठीक है। एफ आर पी रीसेट कर लीजिए, वही यूनिवर्सल कर लीजिए, और अगर आपको सी पी यू पता है सी पी यू सेलेक्ट कर लीजिए, या तो फ़ोन का अगर मॉडल नंबर दे रखा है तो मॉडल नंबर सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। बस यही था इसमें। और उसके बाद आई मी राइट कर सकते हैं, आई मी नंबर जो है इसमें राइट कर सकते हैं, फर्स्ट से सेकेंड आई मी नंबर पे मैं पर्सनली वीडियो बना दूंगा अगर आप कमेंट करते हैं तो। अगर नहीं कमेंट आता है तो मैं नहीं बनाऊंगा, ठीक है। अगर आप लोग को सीखना है, नहीं अगर सीखना अच्छी तरह से आप कमेंट कीजिएगा, मैं इस पर वीडियो बना दूंगा। ऐसे मैं बता रखा हूँ, बहुत सारे वीडियो बनाया भी हूँ, अगर नहीं देखें तो आपको प्लेलिस्ट में या तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक, वहाँ देख लीजिएगा, ठीक है। तो उसके बाद बात आती है, हम्म, ये देख लीजिए एफ आर पी आप निकाल लीजिएगा। उसके बाद आप आती है, हम्म, ये देख लीजिए रिस्टोर बैकअप एक्स्ट्रा में हम चलते हैं, ठीक है। एक्स्ट्रा में हम चलते हैं। एक्स्ट्रा में जाने के बाद आपको क्या मिलेगा, क्लियर कोड एंड्रॉयड मोड में, मतलब आप ए डी बी मोड में निकाल सकते हैं, ठीक है। ए डी बी मोड में निकालने के लिए क्लियर कोड के लिए है ये। उसके बाद root A D B, A D B mode में इसको रूट कर सकते हैं फ़ोन को, ठीक है। इसके बैकअप मोबाइल ए डी बी, इसका ज़्यादा काम नहीं है। ये है रीड एन वी डाटा नंड, मतलब N V data network file भी बोला जाए इसको तो मान लिया जाए, क्योंकि एन वी डाटा ज़्यादातर फ़ोन जिस समय डेड हो जाता है पूरा उस समय काम करता है, वैसे नेटवर्क फाइल नहीं माना जाए, क्यूसीएन को नेटवर्क मान सकते हैं। नंड फाइल भी कभी-कभी नेटवर्क के लिए काम आ जाता है, बट इसको डेड हो जाता है फ़ोन जिस समय, उस समय इसको यूज किया जाता है, ठीक है। उसके बाद आती है हार्डवेयर इंफॉर्मेशन, मतलब रिस्टोर बैकअप, इसमें अब ज़्यादा कुछ नहीं, स्क्रीन अनलॉक ये काम का चीज़ है, आप इसका स्क्रीन अनलॉक कर सकते हो बिना डाटा डिलीट हुए, ठीक है। अगर सिर्फ स्क्रीन लॉक ऊपर से इंस्टॉल मतलब अनलॉक करना है तो आप एस पी डी टूल में आप ये यूज कर सकते हो, वही यूनिवर्सल देना है, सी पी यू देना है, सी पी यू पता है तो, अगर नहीं पता है तो मॉडल वाइज आप कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो आशा करते हैं फ्रेंड कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला हो। अगर नहीं कुछ भी सीखने को मिला हो तो फ्रेंड वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं जो लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो बनाता रहता हूँ वो आपसे मिस ना हो फ्रेंड, ठीक है। और मैं एक बार फिर से रिपीट कर देना चाहता हूँ, एस पी डी टूल में आपको क्या है, सबसे पहले अगर किसी फ़ोन का पासवर्ड अनलॉक करना है, मान लिया जाए ज़्यादातर सैमसंग का ही आता है एस पी डी में, छोटा फ़ोन ही हो सकता है। अगर आप रीड करते हैं, सबसे पहले आपको रीड करना है, रीड अगर कर लेते हैं उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद रीड करने के बाद स्टार्ट बटन पर क्लिक करना है, इसकी पूजा डाटा रहने देना है, सैमसंग सी पी यू सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद अगर रीड हो जाएगा उसके बाद फाइल अनलॉक पे क्लिक करना है और जहां आप स्टार्ट बटन दबा के जहां फाइल आपका रखा हुआ है, ठीक है, जैसे यहाँ मेरा रखा हुआ है तो आपको जहाँ रखा हुआ है वहाँ आप सिर्फ दीजिएगा फाइल को, आपको पासवर्ड आप बता देगा, ठीक है। उसके बाद बात आती है बड़े फ़ोन का फॉर्मेट करना, पासवर्ड अनलॉक करना, तो फॉर्मेट पे जाना है। फॉर्मेट पे जैसे जाएंगे स्टार्ट यूनिवर्सल रहने देना, सीपीयू सेलेक्ट कर लेना। सीपीयू सेलेक्ट करने के बाद स्टार्ट बटन देना, आपका पासवर्ड अनलॉक हो जाएगा। पासवर्ड अनलॉक जैसे ही होगा, पासवर्ड जैसे ही अनलॉक होगा उसके बाद आपको एफआरपी लगेगा। एफआरपी निकालने के लिए आपको क्या करना है, एफआरपी रीसेट पे क्लिक करना है। एफआरपी रीसेट पे क्लिक कीजिएगा, आपका एफआरपी अनलॉक स्टार्ट बटन देना है, मतलब यूनिवर्सल मॉडल है तो मॉडल दे दीजिए या तो यूनिवर्सल दे दीजिए। उसके बाद आपको स्टार्ट बटन देना है, एफआरपी आपका हंड्रेड एंड टेन परसेंट निकल जाएगा फ्रेंड, ठीक है। दोस्तों आशा करता हूँ अगर इस, इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक और channel ko subscribe करना ना भूलें, ताकि मैं जो लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो बनाता हूँ वो आपसे मिस ना हो फ्रेंड। और इस पर कोई वीडियो, चाहे नेक्स्ट वीडियो जो हमारा आएगा क्वालकॉम पे आएगा, क्वालकॉम क्या कैसे इससे एफआरपी निकालना है, कैसे पासवर्ड अनलॉक करना है, कौन सा टूल बेस्ट होता है, तो इस पर वीडियो मेरा आएगा friend. Thanks for watching friend, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।